हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए ब्लॉग में। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पार्थ राजत ब्लॉग्स पर। जो भी भाई बहन पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो ड्राइवर का फिजिकल हो रहा है अपना, उसकी आपको सारी प्रोसेसिंग बताऊंगा कि जो दिल्ली पुलिस ऑफिसर्स जो आपके ग्राउंड में रहते हैं वो कैसे रहते हैं, क्या उनका बिहेवियर रहता है, वो कैसे क्या पूरी फिजिकल की प्रोसेस कैसे कंडक्ट कराते हैं। तो सारी बातें आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा था 2020 का जो एक्सपीरियंस था मेरा फिजिकल का, उसका आपके साथ शेयर करूंगा और सारा कुछ आपको फिजिकल का एक बारीक से बारीक चीज़ बताऊंगा। तो वीडियो में बने रहना और वीडियो लास्ट तक देखना। तो दोस्तों, अभी मैं देख सकते हैं आप सुबह के 10 बज रहे हैं और मैं बैठा हूँ ग्राउंड में। एज़ यूजुअल रनिंग करने के बाद जो मेरा डेली रूटीन है, मैं सुबह रनिंग करता हूँ, फिर उसके बाद एक्सरसाइज वगैरह और अपनी लॉन्ग जंप हाई जंप करता हूँ। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग भी अपना फिजिकल अच्छे से कर रहे हो और आपकी टाइमिंग अब आने लगी हो। और अगर दोस्तों अभी भी आपकी टाइमिंग नहीं आ रही हो तो मेरी माने आप अब दोनों टाइम रनिंग स्टार्ट कर दें, क्योंकि अब आपके फिजिकल में तीन से चार हफ्ते ही बाकी हैं। तो आप अपनी रनिंग थोड़ा और तेज़ कर दें और दोनों टाइम ग्राउंड स्टार्ट कर दें। तो दोस्तों चलो, मैं आपको बता रहा था दिल्ली पुलिस फिजिकल जो मेरा हुआ था 2021 में, मैं उसका एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ। तो वीडियो पूरी देखना। तो चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता रहा था, जो मेरा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 का फिजिकल हुआ था, तो आपको बता दूं उसकी वैकेंसी 2020 में आई थी और दिसंबर में उसका एग्ज़ाम हुआ था और फिजिकल उसका अगस्त के महीने में हुआ था, क्योंकि कोरोना के कारण दो से तीन महीने डिले हो गया था, वरना फिजिकल अप्रैल में हो जाता। तो फिजिकल मेरा अगस्त 2021 में हुआ था। तो मैं उससे जुड़ी आपको सारी बातें बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि अभी आपके सबसे पहले तो एडमिट कार्ड आएंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जो दिल्ली पुलिस में आपके जो ग्राउंड रहते हैं, झड़ौदा कला, वजीराबाद, जो पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज हैं पीटीएस दिल्ली पुलिस के, उसी में आपके फिजिकल होंगे दिल्ली में। सबसे पहली बात तो ये है। तो दोस्तों मेरा भी फिजिकल झड़ौदा कला में था, पाँच नंबर ग्राउंड में। तो दोस्तों सबसे पहले आपको वहाँ पे पहुँचना होगा और जितने सुबह चार बजे से एंट्री हो जाती है, आप जितने जल्दी एंट्री करेंगे आपका रनिंग का बैच उससे सबसे पहले बनेगा। तो दोस्तों हम लोगों का भी चार बजे से एंट्री शुरू हो गई थी, तो हम लोगों ने भी छः बजे एंट्री कर ली थी। तो हमारा जो बैच बना था, सेकंड लास्ट बैच बना था, उसमें सारे ग्वालियर के और एमपी के लड़के थे। उस दिन अलग-अलग दिन के हिसाब से बुलाते हैं, स्टेट बाय स्टेट। तो हमारा फिजिकल था एमपी वालों का, तो मेरा उसमें बैच में आया था सब सेकंड लास्ट बैच में। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि तब उन्होंने 50-50 बच्चों के बैच बनाए थे रनिंग के लिए, मतलब एक बार में 50 बच्चे दौड़ेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पीछे ऐसा ही 400 का वहाँ ट्रैक है, दिल्ली पुलिस के यहाँ पे, वो आपको चार राउंड लगाने पड़ेंगे 1600 मीटर, और आपको एक गले में चिप डाली जाएगी, चेस्ट नंबर दिया जाएगा, तो चिप उसी में लगी रहेगी। तो आपका जैसे ही आप वहाँ पे रनिंग यहाँ से स्टार्ट होती है, वहाँ पे एक मैटी डली रहती है, वहीं सामने सेंसर लगे रहते हैं। जैसे ही आप वहाँ से रनिंग स्टार्ट करते हैं, आपकी चिप में टाइमिंग स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों आप ये मत सोचना कि मैं पीछे लग गया हूँ तो मैं आगे आऊँगा तब तक मेरा टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। जब आप वो मैटी पर पैर रखेंगे तभी से आपका रनिंग का टाइम स्टार्ट होगा। तो दोस्तों सबसे पहले वहाँ पे वो आपसे कुछ फॉर्मेलिटी वगैरह रहती हैं, फॉर्म वॉर्म फिल कराते हैं, आपका नाम, एड्रेस एड्रेस डॉक्यूमेंट देखते हैं। थोड़े बहुत शुरुआत में आपको एक फॉर्म देते हैं, वो आपको भरना पड़ता है फिजिकल से रिलेटेड कि आपको कुछ हो जाए कर जाए तो वो आपकी जिम्मेदारी रहेगी। तो दोस्तों उसको भरने के बाद आपको वहाँ पे चेस्ट नंबर मिलेगा, देन आपको रनिंग के लिए लाइन में लगाया जाएगा। और दोस्तों आपके अलग-अलग बैच बने रहेंगे, जैसे पहला वाला बैच दौड़ गया तो आपको वहीं बिठा के रखेंगे, ऐसी टीन सेड लगी रहती हैं, आप देख सकते हैं पीछे, उसके नीचे आपको बिठा के रखेंगे। तो दोस्तों जैसे एक बैच निपटता है, दूसरे बैच को लाइन में लगा देते हैं, दूसरा बैच ख़त्म होता है, तीसरे बैच को, तो ऐसे आपका फिजिकल होता है। सबसे पहले आपको 1600 मीटर रनिंग करनी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपको जैसे आप फिजिकल में आप रनिंग आपने क्लियर कर ली, उसके बाद आपको वहाँ पे साइन करने रहते हैं, जो फेल हुए या पास हुए, जो फेल हो जाते हैं उनको अलग पीछे के रास्ते से बाहर कर देते हैं ग्राउंड के, और जो पास हो जाते हैं उनको फिर लॉन्ग जंप में मौका दिया जाता है। 10 से 15 मिनट का आपको समय मिलेगा दोस्तों। रनिंग के 10 मिनट बाद 15 मिनट बाद आपको लॉन्ग जंप करना पड़ेगा, और लॉन्ग जंप के बाद अगर आप लॉन्ग जंप में पास होते हैं देन आपको 10 मिनट बाद हाई जंप का मौका मिलेगा। और दोस्तों एक बात और बता दूं मैं आपको कि आपको लॉन्ग जंप और हाई जंप में तीन-तीन चांसेस मिलते हैं, रनिंग में आपको सिर्फ एक चांस मिलता है। तो दोस्तों और आपको पता ही होगा आपका फिजिकल 1600 मीटर 7 मिनट में, लॉन्ग जंप साढ़े बारह फीट, हाई जंप साढ़े तीन फीट। तो दोस्तों अगर आप इन सभी तीनों क्वालिफाई करेंगे इवेंट, उसके बाद वहीं पे आपका 10 से 20 मिनट बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, हाइट नापी जाएगी आपकी, चेस्ट नापा जाएगा, उसके बाद आप फ्री कर दिए जाएंगे। अगर सुबह से फिजिकल स्टार्ट करा लेती है दिल्ली पुलिस 6 से 7 बजे तक, और आपको 12-1 बजे तक वो लास्ट बैच कंप्लीट करके निकाल देते हैं बाहर। और दोस्तों अब मैं आपको बताऊं कि जो वहाँ के ऑफिसर रहते हैं वो बिल्कुल नॉर्मल रहते हैं, कोई ऐसे नहीं रहते जो अभी B S F, C R P F वाले, आर्मी वाले, वो थोड़ा हार्ड रहते हैं, स्ट्रिक्ट रहते हैं ऑफिसर। लेकिन दिल्ली पुलिस के जो ऑफिसर रहते हैं वो बहुत ही अच्छे से कोऑपरेट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहती। अगर आप थोड़ा बहुत आपका लॉन्ग जंप में फाउल हो जाता है या आपको आधा फीट आपका पैर नहीं आ पाता, लाइन पे सही नहीं हो पाता, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो पास कर देते हैं। और बहुत से ऐसे रहते हैं जो नहीं भी करते, वो आपकी किस्मत के ऊपर डिपेंड है कि आपके टाइम कैसा ऑफिसर वहाँ मौजूद है। तो दोस्तों मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, हमारे बैच में भी कई लड़के थोड़े बहुत फाउल कर रहे थे तो उनको पास कर रहे थे, कोई दिक्कत नहीं थी। और सिर्फ वहाँ पे जो हाइट नपती है वहाँ पे कैमरा लगा है। तो दोस्तों हाइट में आप बिल्कुल भी मान के चलें कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आपकी पॉइंट में भी हाइट कम है तो आपको मैं अभी बता देता हूँ, आपको वहाँ बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि मेरे साथ वाले थे भाई, उनकी भी point three point four centimetre height कम थी तो उनको बाहर कर दिया गया, क्योंकि वहाँ पे कैमरे लगे हैं। तो दोस्तों वहाँ पे कोई ऑफिसर रिस्क नहीं लेता, इसलिए आप हाइट में तो कोई गुंजाइश नहीं है। और बाकी अगर आप थोड़ा फाउल कर रहे हैं लॉन्ग जंप में, हाई जंप में, तो आपको वहाँ पे थोड़ा बहुत ये है दिल्ली पुलिस वाले आपको पास कर देंगे फिजिकल में। तो दोस्तों ये तो आपकी फिजिकल से रिलेटेड बातें हुई। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और आने वाली वीडियो में मैं आपको और बताऊंगा फिजिकल से रिलेटेड। और देख सकते हैं दोस्तों मेरे पैर में मैं ये बांध के रनिंग कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों अब रनिंग करते हैं तो दर्द तो सभी को होता है, मुझे भी हो रहा है, तो मैं भी ये बांध कर रनिंग करता हूँ। दोस्तों देख सकते हैं आप, इससे क्या है थोड़ा पेन में रिलीफ मिलता है। तो दोस्तों आप लोग भी दोनों टाइम फिजिकल स्टार्ट कर दें। उम्मीद करता हूँ आप लोग फिजिकल अच्छे से क्वालिफाई करेंगे। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों।